सच श्रीकाल दोस्तो पंजाब एक्जामपो टल दे इस वीडियो दे विच तो अड़ा सवागत है अज दा अपना टॉपिक काईजी Constitution of India यानि की पारदा सविदान अंगाल करदें Constitution of India दे बारे ता सब तो पहला सविदान सवा दे गठन दे अपंगाल करिए सविदान दे गठन दे जड़ा आइडिया सी वो M.N.Roy ने दिता सी M.N.Roy जिनना ने पारदे वेच Communist Movement दे शुरुआत कीती सी उनना ने उस्तो बाद Cabinet Mission Plan दे अंडर सविदान सवा दा गठन 16 मई 1964 नो होया जिसने अपना सविदान लिखना शुरू कीता या बनाना शुरू कीता तक दोस्तो सविदान यानि के Constitution of India दी गल करन जा रहे हैं अपां तो मैं तो अनू सब तो बहलां Constitution दे इतिहास दे उपर चैनना बोना जोना के अपनी जड़ी Company दे राज तो लेके फिर अंगरेज राज तक जेड़े भी स्टेप्स ले गए है अपनी Constitution बनन दे वेच जेड़े जेड़े भी जरूरी जरूरी एक्ट आए है मैं तो अनू उन्ना दी हिस्ट्री दसनी जोना ता अप शुरू कर दे हैं जी सब तो पहलां गाल कर दे है रेगुलेटिंग एक्ट 1773 दी रेगुलेटिंग एक्ट 1773 दा दोस्तों जो दो परतगाली पारदे वेच आई सी ता उन्ना ने पारदे नाल मसालेयां वगेरा दा वापार शुरू किता सी ते फिर जो अंगरेज जानों पता लगए कि परतगाली जो हन उपार तो काफी त अनकमागे लेजा रहे हैं ता उन्ना ने एक अपनी महाराणीतों एक रॉयल चार्टर साइन करवाया करती दिसंबर 1600 कि असी भी पूर्भी देश्यां दे वेच जाके वपार करना है खास तौरते इंडिया दे नाल वपार करना है ता उस चार्टर देता है तो इस्ट इंड नाल हॉली हॉली पारते जिडे उर राजनितिक तौरते भी प्यार जमोने शुरू कर देते ता जिमें बक्सर दी लडाई होगी या प्लासी दी लडाई प्लासी दी लडाई देजिया पंगल करी इस तारंसोस्त वंजा इस वी दे वेच ता प्लासी दी लडाई जित्तन त तो बाद कंपनी ने पार देविच राजनितिक पूमिकान बॉने शुरू कर देती एक तरहनाल कंपनी दे राज जड़ा सी वो शुरू हो गया हॉली हॉली कंपनी राज कर दी गई पार दे काफी लाक्यों ने आप देख अपजेज ले ले ठीक है जी ता जिदो ब्रिटिस सरकार नो इगल दा पता लगया कि एक प्लिटिकल बॉडी बंदी जा रही है उनना ने एक तरह चेकल होने शुरू कि इते कंपनी देते ता सब तो पहला जिड़ा उनना ने चेकल आय जीदे आप अगल कर रहे हैं ओसी रेगुलेटिंग एक्ट 1773 यानिकी रेगुलेटिंग एक्ट 273 दा ता ए एक इस्ट इंडिया कंपनी ते ब्रिटिस सरकार दा नियंतरन देता और ते ए एक्ट ले अंदा गया सी इस दिविच की की है उदे बर आप अप अगल कर देए है रेगुलेटिंग एक्ट 1773 दे अंतर गात बंगाल दा जो गवर्नर सी या बंगाल जो मुखी सी ओनों गवर्नर जर्नल आफ बंगाल बना देता गया सी दे गवर्नर जर्नल दी सेथा ले एक चार मेंबरी कांसल भी बना देती गयी सी ता अजे है जीड़े पहले गवर्नर गंगाल सन वारं हेस्टिंग वी एक्तूबर 173 नु वारं हेस्टिंग नू पहला गवर्नर जर्रल ऑफ बंगाल बनाया गया ते कलकत्ता दा फोर्ट विलियम जिड़ा किला सी गा उत्थे गवर्नर जर्रल दा जिड़ा दाफ्तर होया कर दा सी ठीक है जी उस तो इलावा 173 द शौड़ाग अंथर गात्र कलकत्ति दे विखे सुप्रीम कोर्ड दे स्थावना की ती गई एस्व प्रिम कोर्ड दे विच त्यन चार जोह आफ दे एक मोख जाज दी दूसरे तो जड़े पहले चीश जस्टिस सन सुप्रीम कोड दे, ओ सन सर अलीजा इंपे, ठीक है जी, सुप्रीम कोड दा मक्सद है सी कि कमपनी दे जड़े करमचारी रिश्वत या जड़े गिफ्ट आज लेंदे है, उनना ते रोक लाई जावे, ते ए जड़े पार्ती साशन नो से करन दा पहला अपराला सी, रेगुलेटिंग एक्ट स्तारां सो तेतर दे बेच, जिस दे बेच्च कोज लेखती रूफ दे बेच्च जड़े सन निजम बनाए गए सन, उस्तो बाद है जी, पिट्स इंडिया एक्ट स्तारां सो चराश सी, इस एक्ट तो पहला कमपनी जेसी ओ अपने राजनितिक फैसले आप लेंदी सी, ठीक है जी, परन्तू रेड़ा पेट्स दा एक्ट बनेया, उस दे बेचे है कि कमपनी जेडी सी ओ ब्रिटिश राज दी एक सबॉडिनेट बोडी बन गी सी, यनके ब्रिटिश राज दे इंकम करन लग भी सी, इस दे नालिक क्राउन दी या ब्रिटिश राज दी प्रतिनित्ता कर दे सी, उननों बोड अफ कंट्रोल क्या जन्दा सी, ठीक है जी, यानि कि जेड़े कोर्ट अफ डिरेक्टर सान, ओ एक तरह बोड अफ कंट्रोल दे अंडर कम कर दे सान, गवर्नर जनल दी जेडी कांसल सी, चार मेंब प्रतु क्योंकि गवर्नर जन्रल दी सीट कलकत्ते विखे सी, इस करके जड़े बंबई ते मदरास दे गवर्नर सी, उनना दी कोई खास मानता नहीं रहेगी सी, उननी सचरासी दे अक्ट दे वेच्च उनना गवर्नर तो इंडिपेंडेंट पावरां खोली आजी, ओ इंड जरूरी जरूरी जीजा सी, इस तो बाद गल कर दे हैं जी अपना, 1793 में दा चार्टर एक्ट, 1793 में दा चार्टर एक्ट सी, ओ दे वेच्च गवर्नर जन्रल दे शक्तियां सी जड़ी हैं, ओ और वदादतियां गवर्स, ता ओ की सी, के ओ काउंसल दा डिजीजन सी, ओ जान आपनी बीटों रक सकता यह तरीके नार क adversary साफ़ एक्ट की फैसलह होग्यां कि डीजें बौर्ड की अमंब्रा दा खर्चा आयां तनखांसी वियां, ओ ऑन कंपनी दे पअर्ती खियालन सी आटी जित्यां ़ेक्च छिण जान लग्यां, ठीक हैजी, इस तो बादे आ ठ अदालतां दा पुनर गठन होया जिड़े कनून सी ओप आर्थी पशामादे वच्छ ट्रांसलेट किते गई जिड़ा मालिया प्रशाशन जिनों अपर रेविन्यू अड्मिस्ट्रेशन के दने हैं ओ अदालती कारवाईयां तो वक्रा किता गया ठीक है जी जिदिन आल जो सी माल अदालतां ओ खत्म हो गई हैं इस तो इलावा कंपणी नूँ पारतना पपार करन दी वी साल दी होर मनौपली जड़ी सी ओ दे दिती गई एसी 1793 चार्टर एक्ट उस तो बाद गल कर दें जी अपां थारा interes mondär stop दी दोस्तों इतने नोट करने वाली बाद डाले कर के जड़े भी चार्टर एक्ट सी कि ओ मतलब के कंपनी नू वी साल दी होरा कहदा दी होरा कहदे जन्दे सी तां चार्टर एक्ट भी वी साल दी गैप्टोबाद आज आँदे गए 1793 दॉबाद 33운 सु तेरांग करके यह तुसी याद रखने ठारा सो तेरां तो बार ठारांग सो न अफरी चार्ट रेक्ट आया थी तहां हो दोस्तों जबो फ्रांसदे वेच नपोलियन तरहां होया ता ब्रिटिश वपारिया दें एक तरहां और माडे दन शुरू हो गए निपोलियन ने बरलिन समझे ओता ठारां सो छे देवेच ते मिलान समझे ओता ठारां सात्ते तैत फ्रास जीड़े ओधे एली सी गे उना देवेचे दिशा देवेचे यॉरपियन कंट्री देवेचे फैसला किता कि British goods जड़े उनना दी इनना countries देवेचे इंपोर्ट ते पबंदील आ दती जावे ठीक है जी जदो ने पबंदील आ दती तब British वपारी जड़े सी ओं 111 वेले होगे सी इनना दिश्ण देवेच उनना दा कारोबार बांद हो गया सी ठीक है जदो नना का टबया ता उनना ने British सरकार दे दबाप आया कि इंद्रों सानु साथा वपार अजड़ा बंद हो गया ते होन सानु East दे वेचे यानि की खास्त तोर ते इंडिया दे वेचे वपार करन दी आग गया दित्ती जावे क्योंकि इंडिया दे वेचे पहले East इंडिया कंपनी विपार कर रही सी ओधी मनोपली सी ओथे ता उनना ने कहा कि जड़ी East इंडिया कंपनी दे उत्थो मनोपली खदम किती जावे ते सानु वे ओधे विपार करन दी जड़ी आग गया दित्ती जावे जसदा के कंपनी ने विरोध भी किता प्रंतु इस विरोध दा कोई पार सी उस दे वेचो दी मनोपली हाले ता कभी काईम सी ता इस तो इलावा इस एक्ट दे वेच्च की होया कि जड़े Christian Missionaries सी जड़े Christian तरम परचारक सी जड़े उनननु पारत दे वेच्च Christianity दा परचार करन दी अग गया मिल गई इस तो बाद कंपनी हर साल पारती है ती सिख्च लेए एक लखर पैदा जड़े सलाना योगदान पौन लगी ते लोकल कॉवर्मेंट्स नूँ सुप्रीम कोड दे दिश्चान दे अनसार टैक्स से कठा करन दा जड़े जड़े ओ अधिकार मिल गया ये मेन मेन कम जड़े इस तो बात गल करते हैं जिए अपां थारां सो तेती चार्ट रेक्ट दी दोस्तो थारां सो तेरां दे चार्ट रेक्ट अपा पड़े है उस दे वेच जड़ा सी कंपनी नूँ भी साल दी आग्या होर मिल गी सी तांकि यो चीन नाल चाद आपार करे ओधी मनोपली है ठीक बॉड़ी यानि की प्रशासनिक आंग बनके रहेगी सी जिस करके अंग्रेज सी जन जड़े ओं पार्ट दे वेच सेटल हो सकते संथां थारां सो तेती दे एक्ट दे दीन एक जड़ा सब तो मेन का में होया की इंडिया सी जो ओं अफिशली ब्रिटिस सरकार दी कलोनी बन कया सी जयानि की ब्रिटिस समराज दे अंडर आ गया सी जिम्हें की बक्की छोटे-छोटे देश सी उमें पार्त भी रह ब्रिटिश राज दी एक कलोनी बन गया सी तां एक लौनी बनन दे नाल की होया कि जड़ा बंगाल दा गवर्नर जनर्नल सी ओं हुन ब्रिटिश काप जा सी उनना ते फिलहाल कंपनी दा ही काप जा सी प्रांतु उनना दे रिड़ा शासन सी ओ ब्रिटिश क्राउं उन्दी रह नुमाई दे वेच्च ही हुंदा सी ठीक है जी ओ अपनी मर्जी दे नाल कोई रूल्स नहीं बना सकते सन इस्तो बाद गवर्नर जर्नल दी जड दाके तन तों चाहा कर देती गहीं जन चौथ्हां मेमबर जिदा शामल किता गया हूँ एक कनूनी मेंपर सी जड़ा जानका रूल्धा हैं-थर व बैठक दे वचिछ ओधनी कोड़ीफाइए करन दी जहां लेक्ती रूपदे प्शलिखंदी ज़ड़ ही तां बॉदधेları इंडियन law पॉमिशन बनाया गया तां इंडियन law package on बनाया गया तां जायर गला की जड़ा law members itu, उप सी प्रतान की करेगा ताहं इंडियन lawсемिशन दा भी जड़ा Chairman was O.C. Lord Macaulay, दोस्तों याद रखना तुसीं, एक क्वेस्चन कहीं परी आयांदा है, कि who was the chairman of Indian Lock Mission, O.C. Lord Macaulay, ता इस तो बाद एक फैसला भी किता गया, थारां सो तेती दे एक्ट दे वेच्च की रंग, तर्म या नसल रेस देदा अर्थे किसे भी व्यक्ती नूँ, company दे employment तो वाँ जानी रखा जावेगा, जिस दा सिटा की होया, कि पार्तियां दे लेही रास्ते खुल गए, ते court of director निर्दा अर्थपदानतों की करदा सी, चार गुणा ज़्यादा बंदे सिलेक्ट करदा सी, जिस दे विच्चों एक एक बंदा मतलब कि, जिम्हें होने एक पोस्ट ली चार बंदे सिलेक्ट की थे, जिस दे विच्चों एक बंदा कंपीटिशन एक्जाम दे थुरू, ओहो सिलेक्ट कर ले कर दे सान, ठीक है जी, जिस दे में में काम होया, चार्टर एक्ट थारांसो तेती दे अंटर, इस दो पर अंकल करते हैं दोस्तों, चार्टर एक्ट थारांसो तरी, चार्टर एक्ट थारांसो तरवंजा दे विच्च की होया, कि जिडे कोर्ट आफ डिरेक्टर सान कंपनी दे, उनन दे में मेंबरां दी गेंट्टी, चौवी तो कटा आगे अठारां कार देती गई, ठीक है जी, जिडे उनन अठारां दे विच्चों भी, जिडे छे सी मेंबर ओ बिरिटिश क्राउन द्वारा पॉइंट किते जान दे सान, ठीक है जी, इस तो इलावा, बंगाल प्रांदा जिडे वक्खरा गवर्नर जनर बनाओं दी प्रवीजन देती गई, इस तो पहला की सी, कि जिडे बंगाल प्रांद सी, ओ गवर्नर जनरल दे एंडर ही आँदा आँदा सी, प्रन्तु गवर्नर जनरल को ले काम ज़ादा होन करके, ए फैसला किता गया कि, जिडना बाकी दे प्रांदा बंबाई ते मदरास, उनना दे लगला गवर्नर ने, उसे तर बंगाल दा जड़ा गवर्नर अबखरा बनाए जावे, ते गवर्नर जनरल जड़ा बाकी दे आँदे काम करे, ठीक है जी, प्रांदु एदे बेच की होया, ठारांसो चरवजा दे बेच्च लेफटिनेंट गवर्नर ता अपोइट कर देता गया, बंगाल दे बेच्च परन्तु 1912 तक बंगाल दा कोई इंडिपेंडेट गवर्नर नहीं नियुक्त कीता गया सी, ठीक है जी, ता इस तो बाद की होया, गवर्नर जनरल दी जड़ी कांसल सी, पहलना चार मेंबरी जी, ठीक है जी, होन उसनों बदा के 12 मेंबरी कर दता गया, ते उसनों इंडियन कांसल भी क्या जान लगया, ए ताह कीता गया, क्योंकि जड़ियां विदानक गतिविदियां सी, या लेजिसलेटिव एक्टिविटी सी जड़ियां, उननों वदिया टांग नाल ने प्रेजाड़े जा सकी, इसका की गवर्नर जन्रल दी डीडी कांसल सी, हो दे वेच्च बादा कर दता गया, कोर कांसल था ओही रही, चार मेंबर पके ते एक गवर्नर जन्रल आप, उस तो इलावा की है, कि कुछ मेंबर होर एड कर दते गए, जन्ना दे वेच्च की सी, एक कमांडर इनचीफ, यनि की मुक्स है ना पती, एक चीफ जज, कलकत्ता सुप्रीम कोट दा, एक रेगुलर जज, कलकत्ता सुप्रीम कोट दा, ते चार मेंबर कमपणी दे अधिकारियां विच्च चुणे जान्दे सान, ओ अधिकारिये जन्ना ने बंगाल, मदरास, बंबई, अथे ब्रिटिश ब्लोचिस्तान जड़ी मीन चार प्रांट सी गे, इनना दे विच्च कटो कट 10 साल दी सर्विस दित्ती होगे, ता इस तरह करके एक रेगुल 12 मेंबरी जड़ी सी कमसल बनगी सी, ठीक है जी? इस्तो लावा थारांसो त्रवंजा दे चार्ट रेक्ट दे विच्च कुछ नमे प्रानात जड़े सी ओ बनगे, जिद्धा के असाम, सेंट्रल प्रोविंसे अते बर्मा भी अंग्रेजजी राजदे विच्च शामल हो गए. इस तो बाद अपर गल कर दें दोस्तो गोर्मेंट आफ इंडिया एक्ट थारांसो त्वंजा दी, तो इतने चाल्ट अक्ट है जड़ी ओ खातम हो गए है, तो गोर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट शुरू हो गए है, बकर इसल्पाद्रू इंप्कॉडंट ऑचट है, इसलिए important है क्योंकि थारांसो स्वंजा दे विच्च विद्ञोग हो गया सी, ठीक है जी जिज दे सिटे बजें की होया कि कंप़नी राजदा खातमा करके जड़ा पार्थ देश सी ओ बिरिटिश क्राउन दी सिद्धी एन एक्ट फार बैटर गवर्मेंट इन इंडिया ठीक है जी जी नूं गवर्मेंट आफ इंडिया एक्ट थारांसोथ नगा जाना जाना है जाना है ता पहली स्तंबर नो की हुया कोर्ट आफ डिरेक्टर यानि की कंपनी देदकारियां दी एक आखरी मीटिंग होई जिस दे विच पहली स्तंबल ठारा सथ पन जानू जिस दे विच उन्ना ने एक पत्तर दे जरिये अपनी जड़ी प्रभू सता यां सोवेंटी सी जड़ी ते अपना जड़ा राजपाग सी आओ हर मेजेस्टी यां क्राउन दे हवाले कर देता ते उस पत्तर दे विचे भी कहा कि असी इस सब ब्रिटिश क्राउन दे हवाले करके चले हैं ते साथे योगदान नो याद रखाए जावे पुल लेना जावे ठीक है जी इस दिन आल के हागा कंपनी रूल दा खात्मा हो गया कोर्ट आफ डिरेक्टर सी जड़े ते बोर्ड आफ कंट्रोल सी इदो में चीज़ां पंक कर देती हैं गया पार्थ जड़ा सिद्धा सी ब्रतानवी ताई दे अंटर आ गया इस दिन आल दूरा साशन सी जड़ा हो खात्म हो गया दूरा साशन पिट्स एक्ट दिन आल शुरू हो गया सी दोस्तों जड़ा में पहला जिकर कर जखे हैं जड़ी है पावरा पहला कोट ऑफ ड्रेक्टर थे बोर्ड आफ कंट्रोल कोड हों दिए थान ओन सेक्टरी ओफ स्टेट कोड आ गया यानि कि जेड़ा पहला Board of Control दा Chairman होया करदा सी Lord Stanley, ठीक है जी तुसी याद रखना है, वो पहला Secretary of State सी, जेड़ा बर्मा सी उनुपार्थ नो वक करके एक वक्री कलून नी बना देता, ठीक है जी, Secretary of State दी जेड़ी Council बनाई गए एक 15 मेंबरी, जी दे विच्चों सत मेंबर पह पॉइंट या नॉमिनेट कर देते गए। काम करदा सी ठीक है जी ता एक बंदेरिया है जड़ियां दो उपादिया सहन गुवर्नर जनरल ते वाइस रहे दी ठीक है जी एक तरह ब्रिटिस सरकार दा नमेंदा होया करदा सी पार दे वैच बेलकुल उसे तरह जितना आजकाल जड़े राजपाल होंदे है स्टेट्स ते ओ राष्ट्रपति दे नमाइन दे हन दे है उसे तरह ठीक है जी तब पहला जड़ा वाइस रहे सी जी हा ओसी लौड कैनिंग ते लौड कैनिंग ने पहली नमंबर ठारा सो ठवंजा नो एक कोशना किती सी अलाहाबाद विखे की जड़ा इंडिया है होन ओ ब्रतान भी सरक कार दे अधीन आ चुक्या है ठीक है जी ते इस एक्ट देवे चिक का में भी है कि गवर्नर जनरल दी जड़ी कोर काउंसल सी पहला चार मेंबरी सी ठीक है जी ओ होन पांज मेंबरी होगी उस देवे चिक लीगल एक्सपर्ट और शांबल कर लया गया ता यह जड़े मीन मीन डिसकस कर रहे है जिड़े की अपने constitutional point of view दे नाल relevant है ठीक है जी ता उस दे श्रेणी दे बच्च अगला एक्ट जड़े आपना डिसकस कर रहे है ओ है गा जी इंडियन कांसल एक्ट 1909 जिनू की मौरले मिन्टो रिफांस दे ना नाल जाना है जान्दर ठीक है जी मौरले ज कत्तर होया कर दे सान उस टाम ते मिन्टो जो सान वो गुवर्नर जर्नल दी उपादी दे सान ठीक है जी ता इनना दे नाम ते ये एक्ट बनेया एस एक्ट तो पहला दो सारांसो बन्न में दे इंडियन कांसल एक्ट दे बच्की होया कि जड़ी केंदरी विदा अन्परिश जी यनि कि इंडियन कांसल इस जो वदे अधिक मेंबरां दी जड़ी गेंटी सी ओ बदा आके शोड़ां कर देती गईसी परांतु इस कनून देता है बदा आके शर्थ कर देती गईसी दोस्तों तुसरी थे कंख्यूस नहीं हो ना जड़ा सेक्टरी औफ स्टेड है वो दी वख रही है ठीक है जी सब्सक्राइन कि येंडमल मेंदरों ब्रॉम्ट कनेज कर अध्र दीं वह ब्र है परम्था ठारासो फं एक रेगुलर जज ते छे कंपनी दे चुने होई मेंबर ठीक है जी ए एक्स्ट्रा मेंबर यहां अधिक मेंबर दे तौर ते गवर्नर जनरल दे काउंसल दे विच शामल करके उन्हों इंडियन काउंसल बनाया गया सी ठीक है जी ता उससे इंडियन काउंसल दी गल में काउंसल दी गिंटी सी ओ सोडा तो बदा के साथ कर दिती गई सी ठीक है जी ते उन्नी सो नौ दे एक्ट दे विच एक होर जरूरी जड़ी फेर बदल होया सी ओ यह होया सी कि इस तो पहला बोटना दे का आर तिन काटेगरी दे विच बंड़ा है सी वोट करन दा वो करि बना दे गई इन्स नौ दी व्खरी चोन परके रहा उन्नी सो नौ दे एक्ट दे वेच्च शामल कर देती की जसनूं कि एक कमीनल फोट दे तो और दे ते टर फेलिचोन रंग देगए धिक भी देख्या गया कि मुसलमान दि व्खरी चोन परके रहा बनाई गई गई है ठीक है जी काफी जडी सी वो criticism भी होया उन्नी सो नौन दे कनून दे वेचे भी कोशना किती गई के गवर्नर जनरल ते जडी प्रांतां दे गवर्नर हैं इनन दिया एक्जीक्यूटिव काउंसल हों दियां पहला दसकेट हैं गवर्नर जनरल दी काउंसल ते उससे तरह ही जडी अलागलाग प्रांतां दे गवर्नर सी उन्ना दे काउंसल सी एक्जीक्यूटिव काउंसल सी नियुक्त किता जावेगा एक मेजर फैसला सी के पार्तियानों एड्मिस्टेशन दे वेच्च शामल करन दे लिए पहला स्टेप सी उन्नी सो नौ दे कनून दे वेच्च ठीक है जी तां इससे स्टेप दे दीन की होया कि बंगाल दे जडी एड़ोकेट जनरल सी ओस टैम ते डक्टर एस फी सिना सी ज गवर्नर जनरल दी एक्जेक्योटिव कमसल दे वेच्च एज एक कनूनी मेंबर शामल कीता गया ठीक है जी तां इत्थे एक क्वेश्चन भी ये बंदर की केड़ा पार्ति सी जी नौ गवर्नर जनरल दी एक्जेक्योटिव दे वेच्च शामल कीता गया सी या कनूनी में गाम हुए सी इंडियन काउंसल एक्ट 1909 दे विच इस तो बात गल कर दें दोस्तो पार्थ सरकार एक्ट 1909 दी यह काफी जरूरी एक्ट है ता ए दे विच की सी के वोस टैम ते पार्थी सकत्तर सन जो मिस्टर एडविन सैमुल मॉन्टेग सन ठीक है जी ते वो पार्थिय अनुस उन्तुष्ट कर लिए उनने भी एक आस्त 1909 कोशना के थी उस कोशना दे वच की गया गया ओधे पॉइंट कोश में तन दास देना पहले नमबर ते पार्थ जो है बरतानवी सल्तनत दक अटोट टांग रवेगा ते पार्थ दे वच सहजे सहजे उत्तरदाई सरकार दी स्थाबना करना बरतानवी सरकार दी निती होएगा पहला पॉइंट दूज्जा जे वच सिगा कि इस निती नूँ अमली रूप देन ले बद तो बद पार्थ या नूँ इस दे वच शामल कीता जावेगा ते सेल्फ गॉवर्मेंटर होडी होडी कास कीती जावेगी ठ ठीके जी पार्थ दे वच उत्तर दाई सरकार दी स्थाबना दे ले निती नूँ स्टेज वाइज लागू कीता जावेगा ए मेन पॉइंटर जेड़े की एड्मिन सेंबुल मॉन्टेग ने रखे सन पार्थ या नू संतोष्ट कर ले ता इससे दे नतिजा सी 1909 दा आई जाओगी प्रांतो की होया कि जिद्धा रॉल्ट बिल पास होया तो काफी कंट्रोवर्शिल सी उस दे सिट्टे वजों जिल्लें वाले बाग दे विच्च बहुत मंदपा की गटना होई ता इदे नाल की होया सरकार दे ते काफी प्रेशर आ गया ति उन्होंनों जल् न्होंनों के जाना ते हैं जातृत हैं जाना होसां हो तक जाना जर्णानों जैना जाना होसॉअ थिक है जी गन्हों पगरेलिया मंताम और युशक्ती के बादए ग क्या स्य। प्रस्तावना आपन सारे जमें जान दे हैं जी जिन्नों प्रेयंबल क्या है जन्द है वह देवेच शामल किती गई सी ता इस एक्ट देवेच की यह है जी कि पावरां सी जड़ियां वो पहला ज्यादा सेंटर कोड़ होया कर दियां सन परांत उन्नी सो उन्नी दे एक्ट दे पावरां दे जी डिवीजन होगी मतलब के सेंटर दे स्टेट दे वेच्छ पावरां जड़ियां सी वो बांड देतियां गया यानि की विकेंदरी करना कर दता गया पावरां दा इस दे वेच्छ जड़ियां सी पावरां नो लेस्टां दे वेच्छ डिवाइड कर दता गय इनना दिवेच जडिया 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 पाग, आवा जाई, ये सारे केंदर नास वंदर सी, ते इतना करके है 47 जेड़े सब्जेक्ट सान, इस तो लावा जेड़े स्टेटां दी सूची जेविच सी, जिमें के खेती बाड़ी, सिंचाई, स्वैश आशन, विद्या, इतना करके कवंजा सब्जेक्ट जेड़े सान, सब्जेक्ट जेड़े सारीकीं, और सब्जेक्ट सी, जो फिन ंयुआं, इतना करके शक्ति जेड़े सें, संलघे सी वो टैक्स भी बांड़ दते है ठीक है जी ता एक तरह दे नाड़ इस थे 12 साशन प्रबंद सी जड़ा वो फेर लागो हो गया जिसनू डायार्की क्या जंदर डायार्की जड़ा शाब्द है वो एक ग्रीक पाशा दा शाब्द है जड़ा की डायी ते आर्की तो बने डायी दा मतलब दोरा दे आरकी ता मतलब साशन ठीक है जी आस एक्ट दे विच्च पेहली वारेबार दे वैच्च पबलिक सर्वेस कमिशन दी स्थापना भी ह automation ते इस जी लावा एक होर सारे कममेंस्जन दी स्थापना हों जेड़ा 10 ऐश रांबाद सारे कमांदी पर्ख करे करक सरकार दें दी कितना चल रहे हैं तो जड़ा साइमन कमिशन सी दोस्तों ओ इस कमिशन दा हिस्सा सी जड़ा 10 साला बाद सरकार दे कमा दी पर्क करें करता सी ठीक है जी तां 1919 दे एक्ट दे वच्च की होया कि 1919 दे वच्च में तो अंदस केट हैं कि जड़ी यह वोटिंग कैटेगरी सी तेने तो चार हो गी हैं सी मुसल्मान ओनना दे वच्च एक बखरी कैटेगरी बना देती गई सी परंतो 1919 दे एक्ट दे वच्च जड़ी कमिशन तां 1919 दा Government of India एक्ट दोस्तो एदे वच्च याद रखनवाला जिड़ा मुख मुद्दा ओ एही है एस एक्ट दे वच्च के पहली बारी जड़ी यहां पावर से यहां वो सेंटर ते स्टेटां दे वच्च डिस्ट्रिब्यूट कर देती हैं गयां जी यानि कि स्टेट्स इसनों भी अधिकार दे रहते गई सेंट तो इस तो बाद अपने गाल कर दे हैं जी गवर्मेंट आफ इंडिया आट 1925 एक काफी जरूरी एक्ट है जी ते एह हुन तक जिड़े अपने गनून डिसकस कीते हैं बहला उन्ना दे विच्चों साब तो लंबा गनून सी गया ज सेक्षन ते दस शेडियूल सी ठीक है जी एस एक्ट ते वच्चे जिड़े मेन मेन काम कीते हैं मैं तो अन दस दा है जरूरस साषन प्रबंद सी जिवन पहला दस केत हैं रिजरब ते ट्रांसफर मों दे उख ने हम करके ते इस स्टेट्स नो मतलब के पहला एक सेंटर थी एक सबाडिनेट दे दौरते कम कर दे एक आई दे दौरते कम कर देने सी प्रांतो 1935 दे वेचे इननो बेलकुल अजादी दे देती गई ठीक है जी ए अजादी देती गई है साइमन कमिशन दिया सफारशा थे ठीक है जी उस तो इलावा पार्ती नितामा ने भी काफी जड़ा 1909 अले एक्ट दा विरोध कीता सी ता प्रांता दे वेचे पूरण स्वय साशन जी जड़ी स्थाबना 1935 दे एक्ट दे वेचे इती गई ठीक है जी तैस दा सिटा की होया आल इंडिया फेडरेशन दा जड़ा निर्मान होया ठीक है जी 1935 दे एक्ट दे वेचे ता आल परनर ते 6 चीफ कमिशनर ए दे वेच शामल सी इस तो लावा पार्ती रियास्तां सी जड़िया इस दा फेडरेशन फेडरल संग यानिके सरफ पार्ती संग दे वेच शामल होना पार्ती रियास्तां दी अपनी मर्जी दे उपर नेर पर करदा सी जे कर उनना ने इस दे सेशन यानि की प्रवेश पत्तर देते साइन करने पेंदे सी ठीक है ता ओ शामिल हो सकते सी ता संग ते केंदर दे जड़े चकड़े सी उना दा निप्टारा करनली एक फेडरल कोर्ट दी भी स्थापना किती गई ते केंदर ते स्टेट्स दे विच शक्तियां दी बांडर त जिस दे वेच्च 59 सब्जेक्ट सी गए एक प्रविंशिल लेस्ट यान प्रांतक सूची बनाईगी जिस दे वेच्च 54 सब्जेक्ट रखे गए ते एक कंक्रेंट लेस्ट यानि की संभर्ती सूची बनाईगी जिस दे वेच्च 36 जड़े सब्जेक्ट ओ रखे गए दोस्त प्रांतु उन्नी सो पैंती याला एक्ट जेड़ा ओधे वेच्च दूरा परबंद आ गया इस्तो इलावा दो सदनी विदा अनमंडल दा विये वेच्च जेड़ा प्रवीजन कीता गया दो सदनी विदा अनमंडल दे वेच्च की सी एक फैडरल असेंबली सी या हेटला सदन सी ते काउंसल अप स्टेट सी देड़ा परला सदन सी ता फैडरल असेंबली जिमे की अजका लोगसभा उस दे 375 मेंबर होया गर देशन जिनना दे विच्चों 25 मेंबर ब्रिटिश प्र कर गिए उपरला सदन ता होदी 260 मेंबर होया गर देशन जिनना दे विच्चों 156 मेंबर ब्रिटिश प्रांतां दे एक सो चार मेंबर जेड़े सी ओ पार्ती रियासतां दे विच्चों ले जान देशन ठीक है जी जेडी ठारां सो ठोंजा दे विच्च इंडियन कांसल बन आए जी ठीक है जी एक सी 1925 दे गोर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट दे कुछ मत पूर्ण जेड़े सब्जेक्ट दोन में दे विच्च दसे है तां दोस्तों एसन ओ एक्ट जो की कंपनी राज तो लेके फिर ब्रिटेश राज दे विच्च जेड़े स्टेप बाई स्टेप आपने सविदाहन दे बनन दे वेच्च होली होली जीड़े सहाई हुन दे गए उना जीड़े कोज मतबूर्न कुनुणना दे बारे मैं तो अनुझ जानकारी विद्धी उना दे यतिहास बारे दसे है इस तो बाद आपाँ गाल कार देयां जी अपने सविदाहन दी जड़ एक सविदान लाकू होना चाहिदा है किसे भी देश दी जीडी सोवन्टी है ये प्रभू सता है उदे लही एक मतलब लिखती ये मोखेक रूप देवेच्च कोई नजम बनाया जाने चाहिए दिया सविदान दे रूप देवेच्च ना उनना ने ऐ आइडिया देता उनी सो पेंती दे वेच्च इंडियान नेशनल कॉंग्रस ने ओफिशली सविदान दे मांग की थी ठीक है उसतो बाद 1940 दे अगास्त आफर दे वेच्च उस टाइम दे लॉड लिनलित को अपने जेड़े सी गुवर्नर जरनल होया कर दे सी उननने इस जेड़ी तजबीश सी कि उन्हों शामिल कर ले गया अगास्त आफर दे वेच्च ठीक है जी ते फेर उसतो बाद 16 माई 1960 नू कैबनेट मिशन दे जेड़ी सी सविधा अंसबादा गठन किता गया जीनू अपां कॉंस्टिट्वेंट असेंबली भी कहा दे सविधा अंसबादा गठन होया ता सविधा अंदर इड़ बनना सी ओधिक तनने शुरू आत होगी सविधा अंसबादी जेड़ी राया उधे बारे मैं थो ठालना बाद अंस्वेट जो जो बनी है सविधा अथे अनसबा ओस दे जेड़ी एटी-फेंड मेंबर्स भाया कर देशिए्, 389 मेंबर्स दे लिच और 92. वो जड़े British provinces दे विच्चों nominate किते जांदे सहां nominate नी elect किते जांदे सहां indirect election दे ँवारा ते बाकी दे जड़े 93 member सीगे वो है सिटेट ज़नी की रियासता दे विच्चों nominate किते जांदे सहां ते चार जड़े chief commissioner नी दिली IJMRR महारवार दोस्तों बन में जड़े ब्रिटिश प्रविंसेज देते चार चीफ कमिशनर, दोस्तों चैन में जड़ी ये सीटां सी, उनना दे लई इंडिरेक्ट एलेक्षन होया करदा सी, ते त्रहन में मेंबर जड़े सी, और आस्तां दे विच्चों नॉमिनेट करके पेज़े जान द सिख, मुसल्मान अते जनरल, ठीक है जी, उस्तों बाद की होया, जड़ो वोटिंग होई, 296 सीटां दे लई, इंडियन नेशनल कॉंगरस नूँ 208 सीटां मिलिया, मुसलिम लीग नूँ 33 सीटां, यानिकी 73 सीट्स मिलिया, ठीक है जी, जड़ो मुसलिम लीग नूँ सीटा काट में हैं, क्योंकि उन्हां दी रिप्रेजेंटेशन भी जाहर दौरते काट सीगी, तो मुसलिम लीग नूँ मदलब के एद्दा महसूस होया कि इस तरहां जड़ा साधा रिप्रेजेंटेशन है, जड़ी साधी कमिनूटी है, होड़ी होड़ी दबी जावेगी, क्योंक हिंदू मुसलिम जड़े दंगे होने शुरू हो गए, हिंदू मुसलिम जड़े दंगे पढ़के तां लौड मांट बैटन वस टेम ते गवर्नर जनरल बंगे से अपने तां लौड मांट बैटने की किता जड़ी कॉंस्टिटवेंट असेंबली से गी ओपांग कर देती, ते उपांग करके तेन जून उनी सो संतार इनुन उनने इंडियन इंडिपेंडनेंस एक्ट दी कोशना किती, कि पहला तो अनो दोमा देशान वाट करके अजाद्धी दे दिये, उस तो बाद उसे अपने जड़ियां, कॉंस्टिटूट असेंबलियां या अनो जादे इनुन गेंडियां पिष्ञें पीतिकेलीमिय्यां। बाद बढ़ी जीदे विच्चर 200 निटेन में सी इतना रहेगने हैं से खेर एतर एए एलेक्शन तो बाद दीगालो सब तो बहुत कोंस्टिटूर्ट असेंबली बेठी है तो जड़े बी एन राओ होया करते सान उननों सब्धा आंसबादा एडवाइजर नियक्त किता गया खेक है जी ते जड़े सब्धा अनसबादी पहली मीटिंग जदो होई 9 संबर उननी सुछाडी नू ता उस टाइम ते जड़े सब्धा सब्धा तो बजर्ग मेंबर होया का दिसान डक्टर सचिदा नंसिना ता एक वारी यहन्ना नू जड़ा सी ओ चेरमैन ने यक्त कीता फ्रोटका जड़े प्र आंसबादी ता उस टो दो दिन बाद यानि की गया जड़े नू डक्टर रेजिंदर परसाद नू प्रदा आंजड़ा सी औह बना देता घया ठीक है जी ता होने इस ते बेच कीसी सब्धा अंसबा यहां टेरा कमेटियां बणिया ठीक है जी अलग अलग लग कमेटी बनाई गई ता एक कमेटीयां जो सन ओ बाई जनवरी उनीसो संताली नू बनाई आ गई ता इनना दे विच्वन जुनियां इंपॉड़न्ट कमेटी हैं गयां ओ मैं तो आनू दास दिना केडियां केडियां साथ तो पहले नंबर थे यूनियन एंड पावर कमेटी जिदेगी परदा अंगी जवारलाल नहरों ने किती दूसरी है कि ये फंडामेंटल राइट कमेटी जिदेगी परदा अंगी वल्लब बाई पतेल ने किती प्रोविंशिल कॉंस्टिटूशन कमेटी जिदेगी परदा अंगी भी वल्लब बाई पतेल ने किती Union Constitute Committee, एदी परदानगी जवारलाव नेरो नेगी ती, drafting committee, काफे बाडन बनी है इस दी परदानगी है ओड 아क्टर पी रावंबेद करने फलाग कमेटी J.V. कृपलानी ते steering committee दी परदानगी की. A.M. मौंची नेगी, 13 दसंबर 1960 जडी कारवाई शुरू होई सी सब्धान थी ठीक है गी कमेटियां दा बाई जानवर 1967 नू बनिया प्रांतु 13 दसंबर 1960 जडी officially कारवाई शुरू होगी सी सब्धान बना हों थी जडी कारवाई सी ए पंडजवारल नहरो दी जडी प्रस्तावना सी या objective resolution जड़ा बात देवेच अपना preamble बन गया ठीक है गी ओ उस देर नाल शुरू किती गई 4 फरवरी 1989 जडी सी ड्राफ्ट बनके त्यार हो गया ते इसनो चर्चा देले पेश किता गया यानिकी फस्ट रीडिंग देले पेश किता गया 15 नमबर 1988 नो सवेदा अंसवा दोबारा फेर बैठी ते दुज़ी मीटिंग शुरू होई ठीक है जी चबी नमबर 1990 नो दोस्तों Constitution जड़ा सी पूरी तरह बनके त्यार सी ठीक है जी साइन वगरा हो गे सन ते चबी नमबर 1990 नो असल दे बैच्च अपना भी लिया सी पूरी तरह नहीं परन्तुए ते जड़े कुश पाग सी जवे citizenship election हो गया प्रविंशिल पार्लिमेंट हो गया इन जड़े चीज़ां सी इननो इमिडेट एफेक्ट दे नाड़ अपना ले गया सी ते बाकी देड़ेड़ा Constitution सी ओ पूरे देश दे वेच्च अपने 26 जनवरी 1950 नो लागो गिता गया दोस्तों इत्थे नोट करने वाली गाले है कि जड़ों Constitution 26 नवंबर 1990 नो बनके त्यार हो गया सी ते इसनो फिर डिले क्यों किता गया दो तेन मिने तहां एदे पिछे कार्ण नहीं है कि 1990 देड़ा लहार सेशन सी कांगरस दा ओ दो ननने सब आंदी मांग किती सी ते 26 जनव जार करके ग्रेज चले जान तहां ओ ही 26 जनवरी केड़ी तरीक सी कि उसनों मुख्राग दे होई जड़ा सी Constitution लागू करन देवेचे डिले होई कि अपाँ छबी जनवरी नों करांगे जिदो अपा एक्ट्यल देवेचे पहला जादी देव से मनाया गया सी तहां शबी अनवे आर्टिकल बाई पार्ट्स अते अट शड्यूल सी ठीक है जी परन्तु होली होली एमेंडमेंट्स अंदियां गया नमी करून बंदे गए तहां हुन जड़ी सिच्वेशन है कि ये देवेचे चारसो अड़ताली आर्टिकल पच्ची पार्ट्स ते बारा शड्यूल ठीक है जी ते एक ये वेचे जरूरी का ले कि जड़ा अपना इंडियन फ्लैग सी गा उन्हों बाई जुलाई उन्हीं सो संताली नूं कॉंस्टिट्टेंट असेंब्ली दे द्वारा एज ए अपना नैशनल फ्लैग अपना ले गया सी ताहीं डेट कुसी याद रखनी है संताली नूं अपना जिड़ा सी राष्ट्री जंडा वे नैशनल फ्लैग दे रूप दे वेचे अपना ले गया सी जिड़ा आजकल त्रंगा जंडा देख दियें ते ए जिड़ा अपना राष्ट्री जंडा एज जिड़ा डिजाइन है वो पिंगली वेंकेया ना दे चों 114 दन जिड़ी सी सविदान दे उपपर जिड़ी सी बैस होई ये पार्लेमेंट दे वेचे ठीक है जी इस तरह करके जिड़ा अपना सविदान सी उत्यार होगे ते सविदान दे शुरू दे वेचे जिमें मैं तो पहले न दस है कि पंड़त नेरो जी जड़ी अब्जेक्टिव रेजोलोशन दे नाल कारवाई शुरू होई सी ओस अब्जेक्टिव रेजोलोशन नू एज प्र जिनों त्यान दे विच राके सविदान त्यार किता गया हो मुख मंतल की है और अपनी सविदान दी प्रस्तावना दास्ती है यह जड़ी प्रेयंबल है एक्चुल दे वेचे दोस्तों मतलब कि यॉनाइट्ट स्रेट्स ऑफ अमेरिका दी प्रेयंबल तों कॉपी गीती ग अपने यू ऐसे तो एक तरह बारो किता है जिए में बाकी दे और भी पार्ट अपने सविदान दे वेच्छा है वह में तो अनुदास्ता केड़े केड़े देशां तो हो लए गया है दोस्तों 75 प्रसेंट दे क्रीव जड़ा अपना कॉंस्ट्योशन है वह गॉवर्मेंट देशां जड़ी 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 है ओ शामल किते हैं कि यहां कॉंस्ट्यूशन दे विच्चर ओ इस तरह है के जड़ा यूक्के यां युनाइटड केंग्नम तो जड़ी जड़ी चीज्ज़ां अपना बारो किती है ऑ गया जी नॉमिनल हैट जैनी की प्रेसीडेंट दे दी प्रवीजन आओ हो, cabinet system, prime minister दी पोस्ट, parliamentary type of government, ठीक है जी, दोरी parliament by camera parliament, अपर house दे lower house, ठीक है जी, lower house दे more powerful होना भी अपना UK दो बॉरो किता है, council of minister भी UK दो बॉरो किती है, लोग सब दो speaker दे single citizenship, ये भी अपना UK के कहूं, बॉरो किते है, उस्तो बाद United States of America को पर की की लिया है, सब तो पहला प्रेंबल चकी है, ठीक है जी, उस्तो बाद written constitution, दोस्तों, दुनिया दे विच्च, सब तो पहला written constitution जीड़ा बनाया सी, वो United States of America ने बनाया सी, ठीक है जी, रिटन constitution जीड़ा सी मतलब की लेक्ती रूप दे वे समयदान होना चाहिए, वो भी अपना United States of America तो ले आ गया, उस्तो बाद जीड़ा स्टेट दा है, यानि के अपने स्टेट दा है, जीड़ा प्रेजिडेंट है, स्टेट दा मतलब के, इतने अपना इंडिया देश्दी काल कर रहे हैं, तो दे जीड़ा है, constitutional head, that is president, तो जीड़ा स्टेट दा होगा, वो ही अपनी armed forces दा head होगा, ये चीज़ भी अपना US से तो लई है, ठीक है जी, इस तो लावा जीड़ा vice president होगा, ओ राज्यसभा दा, ex official chairman होगा, ये चीज़ भी अपना US से तो लई है, दोस्तो, ex official chairman दा मतलब है उन्दा, मतलब के वी बंदे नूँ चुन्या किसे whole purpose ली गया है, परांतो नाल नाल होगा, जीड़ा है, ओ दूसरा कार दा है, जमें के अपने, पहला प्लानिंग कमेशन देवेचे जीड़ा, प्राइम मिनेस्टर होंदा सी, ओ एक्स official chairman होंदा सी गा, तो मतलब के नाल नाल होगा, जीड़ी अपनी duty ने पहुंदा सी गा, में काम दे भावजूद, यह दे लिया नूँ कोई वक्री जीड़ी तनखावगरा नहीं मिल दी, परांतो जीड़ा वाइस प्रेजिड़ा होदी केस देवेचे होंदा, यह वाइस प्रेजिड़न्ट नूँ जीड़ी salary है, ओ मिल द प्रेजिड़न्ट वाइस प्रेजिड़न्ट ने पहुंदा, तो जीड़ी salary इंटाइटलमेंट यह जीड़े भी उन्हों होर पत्ते मिल लें हन्दे है, ओ प्रेजिड़न्ट वाड़े हो जन्दे है, ठीक है जी, यानि कि ओदों हो entitled हुंदा, प्रेजिड़न्ट ती तनख Fundamental Right दोस्तों बहुत ही जरूरी है, Fundamental Right थी प्रोवीजन सब तो पहला, United States सब ने लेके आंदी सी, तो Fundamental Right है जीड़े हाँ हो, US से तो बारो किते हुए है, इस तो लावा Supreme Court, ठीक है जी, ते Independence of Judiciary, ठीक है जी, ते Judicial Review थी पावर है जी, यह बहुत important point है, याद रखना दूसी मतलब के Judiciary है जीड़ी, ओ बेलकोल Independent है, जमें अपने Supreme Court है, EPEX Court है जीड़ी इंडिया थी, ठीक है जी, तो एदे कोले एक Judiciary Review थी पावर हंदी है, ओ Judiciary Review थी पावर की हंदी है कि जदों अपनी Parliament दे बच्च, जड़े अपने MP हिंदे है, ओ कोई भी कनून पास कर दे है, ठी एक्ट नहीं करना चाहिदा, ओदे खलाफ नहीं जाना चाहिदा, ए चीज है जड़ी, ए निर्दार्त करना का महंदा सुप्रीम कोट थी, इन्हों Judicial Review कह दे है, इस तो लावा, सुप्रीम कोट थे, हाई कोट थे, जज जान दे जड़ी रिमोवल है, जैं इंपीचमेंट है ओ प्रवीजन भी उनाइटर स्टेर्स तो लाई गई है, फार्मर यूएससर यानि के सोवियत यूनियन तो अपना ले आएगा जी, फंडामेंटर द्यूटी ज थे, फाइव येर प्लैनिंग, ये दो चीज़ां लही है, ऑस्ट्रेलिया तो अपना कंकरेंट लेस्ट दी प इंटर दो में कनून बना सकते है, ये चीज़, ते ट्रेड कमर्स इंटर कोर्स इना दे ले जड़ा, ये प्रवीजन भी अस्ट्रेलिया तो ले गई है, जपान दे कोड़ों अपना जी सुप्रीम कोड दे फंक्शन के में होन, ओ दे ले जड़े कनून की होने चाहिए है, ओ जपान तो ले गए है, वीमर कंस्टिटूशन ऑफ जर्मनी दे विच्चों अपना ले आजी, के एमर्जेंसी दे दरान जड़े फंटामेंटल राइट है, ठीक है जी, उननों सस्पेंड किता जाना चाहिए है, ओ चीज जड़े ओ अपना जर्मनी तो बारो किती है, दोस सस्पेंड कर देते जानदे है, जयानि कि उस टैम ते लागो ने रहनदे, सिर्फ दो राइट अड़े आटिकल भी ते एककी, यानि कि राइट टू लाइफ ते जिड़ा प्रेवेंशन ऑफ जिड़ा डेटेंशन अड़ा इककी मा आटिकल, ये दो में चीज आ लागो रहन जी प्रसीजर जिड़ा की कॉंस्टिटूशन दे बैच अमेंडमेंट्स कितां किती हैं जान ये जी है, ये काफी इंपॉर्डन है, कनेड़ा दे तो अपा लई है जी, फेडरेशन दी स्कीम ठीक है जी, मतलब की सेंट्रल स्ट्रॉंग हो बहे, ते स्टेट से उदे इंडर एक तरह अंकम कर, तो इस चीज के रिड़ा तो लई गई है, इस तो लावा स्टेट ते सेंटर ते बैच टेड़ी पावर्स दी इस्ट्रिबूशन है, वो भी अपां के रिड़ा तो लई है, ठीक है जी, ते आयरलेंड तो दोस्तों अपां ले आ है जी, concept of directive principle and state policy, ठीक है DPSPA जीड़े ओ, अपां आयरलेंड तो लई है, इस तो लावा प्रेजिडेंट ता जीड़ा election आओ, कितना होए, ए चीज भी आयरलेंड तो ले गई है, ते राजसवा दे बैच प्रेजिडेंट जीड़े नॉमिनेट करके बंदे पे इदा ए चीज भी आयरलेंड तो ले ग जो बारो करके constitution दे बैचे शामल कीते गई है, यह तो सी याद रखने है, दोस्तो एक दुबाद अपा गल कर दे हैं, जी सविदान दे जीड़े आर्टीकल्स होना बारे, जीड़ों मैं तो नो सर्फ कोर आर्टीकल्स बारे दसुंगा, जीड़े 395 जीड़े सविदान अप एक तो लेगे 395 आर्टीकल्स डिसकस करन बैठांगे, जारत और ते अपनो जीड़ा है, समा बहुत ज्यादे लग जुगा, ना ही होदा को इनना फैदा होना, तो अड़ी सुदा दे लई मैं कि ता भी आर्टीकल्स नो जीवें जीवें पार्ट्स दे वेच वंडे होया है ठीक है जी, होँए उमे मैं ता नो एहे, ग्रुप्स दे वेच जीवें बंडे होया होँए दस दिना, तो उसे याद रखना है, एत्थों तो अनो तगरीबन पर्देबन 50% आइडिया हो जुगा, जे कोई आर्टीकल्स गालों के पर दे वे चांदा भी है, कि एक एस चीज दिनाल सबंदत है ठीक है जी गुरुप्स दे विच बंड के मैं तो अनुव यह समझा देना है तो उसे यह याद रखने है सब तो पहला आप अंगाल करते है आर्टिकल एक तो लेक्टिस का अर्टा करते हैं इन दे विच सिर्फ एही दसे गया है कि इंडिया जिटा दाट इ कोने ठीक है जिन दे नाव बदली करने इदन यह जिजां एक तो लह कर चार तक दसी घिया है उस तो बाद आर्टिकल बारा तो पहन्ती आपकी ज्रूरी है दोस्तों आर्टिकल बारा तो लहके आर्टिकल पहन्ती दे वेच्टे फंडामेंटल राइट सा ओ डिसकस कीते कुलिटी बिफोर लौ ठीक है जी बारहां तो पहिंती दे तक फंडामेंटल राइट डिसकस कीते गए है उस तो बाद छती तो लह गए आर्टिकल कबंजा तक जड़ी है न डिरेक्टर प्रिंसिपल एंड स्टेट पॉलसी जड़ी है वो डिसकस कीते गए है तो दोस्तो डिर भावन दे लए की की उनुं करना चाहिए है वो चीज़यां सारी है दे विच दस्यां दिया कि मैं जिम्हें की बाल में दूरी रुकनी ठीक है जी कटो कटो किन्ने देना कम लोगां नू देना ठीक है जी रिसोर्से दी बंड करनी लोगां दे वैच्च ते उन्हों नू लोड़ां दी पूर्ती करनी यह सारी है जीज़ां डीपी एसपी दे वैच्च मेंशन किती हैं में लिए उस्तो बाद एससे दे वैच्ची आर्टिकल एक बंजा एड़ेड़ा एक को नमा शामल कीता कैसी ब्याली में सोद 42nd मेंट मेंट दे वैच्च ओ सिगा जी फंडामे लिए आर्टिकल एक सो एक लग़ा तक डिकल बंजा फंडा तो लेके एक सो एक वजा देविच्च दोस्तों जड़ा यूनियन है यानि कि यह पिससेंटर कैजने हैं पाशा दे विच्च ओधे बारे दस्यां गया है जिमें प्रेजिडेंट आर्यंदा सब तो बेला फिर प सब्सक्राइब सब्सक्राइब पर यूनियों टेसे लिए उस सारी इन आर्टिकल दिफाइन कीती गही है उस्तों पाद आर्टिकल लाद दोस्तों तरताली यूनियों ट्रॉरी आर्टिकल बहुत जरूरी है यह तो याद रखना है यह आर्टिकल काफी लंबा खिच्चा गया है इस आर्टिकल दे विच्च पंचायत मुश्पल्टीज ते कॉप्रेटेव ससैटी है ते नहीं शामल कीती हैं गिनिया ते इस आर्टिकल जिम्हें के 233 तो लेके 233 O जिदो कोई आर्टिकल दे विच्च अमेंडमेंट होके दोस्तो नहीं चीट आए रहे हैं तहां वो आर्टिकल दे नंबर ता उन्हें रखने हैं तो दे विच्च एक इंग्लिश अलफाबेट आड़ कर दे जिसे नाल की एक नमा ते आए जोट जन्दा दे च तहां उससे तो नहीं इस आर्टिकल दे विच्च कीता गया है आर्टिकल 243 तो लेके 233 O ता करेड़ है के उपन चायता है 233 P तो लेके 233 ZG ता कमेंस्पल्टी जाए 233 ZH तो लेके 233 ZT ता करेड़ है कॉपरेटिव सेसाइटी जाए ठीक है जी इत्थे है 233 आर्टिकल ख यहे इत्थे विच्च जेड़े ट्राइबल दे रिया है च्डियूलड द्राइबल अर्ड जेड़े ओर्ड सकीते गया है उस्तवाद जी आर्टिकल 205 तो लेके आर्टिकल 210-थैठ तक इन्ने जे विच्च दस्या गया है कि सेंट्र ते स्टेट दे ड़ेलेशन है और टेहले विच दस है गया है दोस्तों एदे विच एक तोन मैं ज़रूरी दस देहां कि पहला एक आर्टिकल पहला एक fundamental right होया करता है राइट टू प्रॉपर्टी ते बाद विच गौवर्मेंट ने राइट टू प्रॉपर्टी यह fundamental right वो हटा देता सी ते उन्हों एज लीगल राइट आर्टिकल 308 दे अंडर शामिल कर लेगा है ठीक है तो याद रखना है कि जड़ा राइट टू प्रॉपर्टी है वो पहला एक fundamental right है कर लाई होन्हों लीगल राइट है ते वो हैगा आर्टिकल 308 दे अंडर दर्ज है अपने constitution दे वेच उस्तो अगे है दोस्तो आर्टिकल 301 दे लेके 307 तक पार्ट दे टेरिटरी दे वेच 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 जड़ा वबार करना उदे बारे दस्यागया दे ठीक है यह तेंसो आट तो लेके 303 आर्टिकल जड़ा उदे वेच दस्यागया कि पार्ट दे सेंटर द दे बारे वेच आर्टिकंसो एई 303 एए तो लेके 303 वी दे वेच जड़ा ट्राइब्यूनल्स बने वे उनना बारे दस्यागया तेंसो चावी तो 309 दे वेच दस्यागया दोस्तो इलेक्शन्स दे प्रवीजन है जड़ी ओ दे बारे डिसकस किता गया एग दूजी अधिक्शन ओन भी बारे है तो हो सकता है तो नोगादा क्वेच दा आज वे याद रखना तेंसो चौई तो 309 तक उस्तो बाद है जी 303 तो लेके 302 आर्टिकल दे वेच चाव स्पैशल प्रविजन देतियां कहीं हैं जड़ी आज कोई खास क्लासेज दे लेई जमें स्सी अधिक्शन ओगे एंग्लो इंडियन इद्दा करके किन्ना बरे ठीक है जी उस तो इलावा तेंसो तताली तो लेके 309 आर्टिकल तक उफिशल लेंग्वेजज जड़ी हैं ओधसी हैं किड़ी हैं किड़ी हैं उस तो बाद 302 तो लेके 360 तक एमर्जेंसी प्रवीजन हैं अ अपने जड़े देश देट तेन तरह नहीं आइमर्जेंसी हैं लग सकती हैं उस तो इलावा 308 तो लेके 308 तक मिस्लेनियस आयंदे हैं इरे वेच किये दोस्तों मिस्लेनियस देवेचे ए कि प्रेजिजेंट गवर्नर यह जड़ें एमपी होगे उनना जबते कनून नी नहीं चल सकतियां इतनी चीज़ां इरे वेच का और किते हैं गियां 300 कार ते 308 ते वेचे उस तो इलावा जिड़ा बहुत इंपॉर्डन्ट आर्टिकल होंगा अपने कोड़े उ है गाजी आर्टिकल 368 ए 368 आर्टिकल दे तैत Constitution amendments किते हैं जाने कि सब्दा आनिक सुद्ध जड़ियां पार्लियमेंट कर दी है वो आर्टिकल 368 दे अंटर कर दी है यह बहुत वारी प्रदेवेच क्वेस्चन आया है यह तुझी याद रखना कि Constitutional जड़ी अमेंडमेंट है वो आर्टिकल 368 देता है तो किती हैं दी है उस तो बाद है जी 369 तो लेके 392 तक इदे दसेग है दोस्तों कोजिए खास स्टेट्स दे लेई Temporary, Transitional, Special Provision देती हैं कि यह कोजिखास स्टेटा है यह जमेंके J&K नूँ आर्टिकल 377 दे अंटर Special Provision देती हैं कि यह उससे तरह अपने गुजरात महाराश्चारा नूँ आर्टिकल 377 देती हैं यह जाना 309 तो लेकर 352 दे बैच विच कवर किती हैं गाना उस्तो बाद दोस्तो लास्ट आज़े दो आज़ें थे 393 तो लेकर 395 तक ए आर्टीकल दे बैची को जो खास नहीं गा जे सिर्फ दस है गया एना दे बैच्च की शॉर्ट टाइटल की अपने ज़ेदा अंदा नाव की होना चाहिए है वह गाजी Constitution of India खीक है जी 134 में देख दस है कि एदे बच्छ केडियां किडियां चीजां जीडियां एन मोके दे लागू कर देती हैं जीडियां पहला तो अनुदास करेट हैं ठीक है जी ता इदन देख जीजां एदे बच्छ चित्तियां पर शुरूरी ज़रूरी ज़रूरी अमेंडमेंट्स हैं बिलकों इस तो बाद आपमां समयाप्थी कर देंगे ठीक है ज़रूरी अमेंड मेंट्स होग है किडियें-वैसे दोस्तों बहुत सारी हैं सोदा हुई पर अपने इत्रे बिल्कुल इंबॉड़न्ट सोदा डिसस करने जा रहे हैं अपना सब तो पहला शुरू करते हैं सत्मी सोद जो के उनिसस पंजा दे बच होई इस दे बच जड़े स्टेट सी के ओ लेंग्वेज या लिंग्विस्टिक बेस दे रियार्गनिजेशन होई ते यूटी ज़ी बंड़निया इससे सोद तो शुरू होनिया फिर दसमी सोद निससो काट दे बच जी दे तैत दादर नगर हवेली नो पृत्टिकालीय तो चड़ाके ऐज यूटी बार दे बेच शामल कीता गया मुझा ये बारमी सोद निससो काट दे विच होई इस दे विच जिमें पहला दादर ते नगर हवेली तरह गोवात दमन दीग नो भी ऐज यूटी बनाके पृत्गलीय नो शुर तो ट्रांसफर कराके यूटी ते तरते इंडिया दे शामल कीता गया रखना कोईश्चन आज अंदा है उस्तो बाद शत्ती में सोद आई जो इनी सो पी अत्र दे वेच्च सिक्के मिनूं स्टेट बुनाया गया गया दे ताहता ब्याली में सोद दोस्तो मोस्ट इंपार्डेंट जडी मैंडमेंट अपनी हम तक दी इंडियन कॉंसिटीशन दी उ जब अद गेते गया थी प्रेंबल दे वेक्च ओ भी ब्याली में सोद दे तैथ शामल गीते गया थी उस्तो बाद चताली में सोद नी सो ठत्तर दे वेक्च इस सोद दे वेक्च कियो है के देडा राइट टू प्रोपर्टी जिए उनूं फंडामेंटल राइट तो हता के आजे लीकल राइट आर्टिकल तेनसो ए तेत कंस्टिटूशन दे वेच शामुल कीता गया थी उस तो बाद आजी बवंज मी सोध उनीसो पिचासी दे विच्च इस सोध दोस्तो ये होया थी के इलेक्शन तो बाद कोई भी निता रिड़ा और दाल बदल नी सकता सी का इस तो पहला किन्दा सी के इलेक्शन जटके जो निता बेट जन दे सान उत दाल बदल के दूजिया पार्टिया ना रल जन दे तो सरकार बना लें दे सी ठीक है जी ता इदे नाल बहुत सार या अनिस्चता मा पैदा हो गई या सरकार बनन डिगन दे वेच्च ता पार्लिमेंट ने उननिमस लिए डिसीजन लेके बवंज में सोध देता है तो ये चीज़ टेड़ी इल्लीगल या गैर करनू नहीं कर देती गई ठीक है जी उस्तो बाद काट में सोध उननिसो नननमे दे वेच्च ए हुई ए बहुत इंपॉर्टन्ट है दोस्तो काट में सोध उननिसो नननमे देता है तो जड़ी वोटिंग दी उमर सी उपहला 21 साल होया कर दे सी ओक टा के 18 साल कर देती गई ठीक है ए तुसी याद रखना है उस्तो बाद एका तर्मी अमेंडमेंट दे वेच्च उननिसो बाद में दे वेच्च कॉंकनी मनीपूरी ते निपाली पशा वानु भी अठमी शडियूल दे वेच्छ शामल कर ले गया ते तर्मी सोध है जड़ी दोस्तो ए बहुत इंपॉर्डन्ट है उननिसो तरानमे द वेच्च में दे वेच्च शामल किती हैं गही असी ए दोस्तो याद रखनी है 73 ते 74 अमेंडमेंट तो नचैती राज इंस्टिटूशन दे नार रिलेटर ने जी उस्तो बाद जी 86 में सोध 2002 दे वेच्च 86 में सोध 2002 दे वेच्च ए सी के छे तो 14 साल तक दे जड़े बच्चे उनननों कमपल्सरी ते फ्री एज्यूगेशन देनी जड़ी है ओ जरूरी है 86 में सोध दे तैती दोस्तो 11 में ए फंडामेंटल ड्यूटी अपनी एक नमी शामल होई सी के हरे एक पेरेंट दी ड्यूटी बन दी है हरे एक पेरेंट्स दी के अपने बच्चा नों स्कूल पे जणो हो फ्री ते कमपल्सरी एज्यूगेशन प्राप्त कारन ले ठीक है जी उस्तो बाद है जी बन में मी सोध दो हयार तैन दे बच चेड़ी होई सी यह दे तहत बोडो डोगरी मैथली ते संथाली पर शामल कीता है जी अपनी एक शेडूल दे बच शामल कीता है जी एक शेडूल लेंग्वेज इस तो इलावा सर्वेस टेक्स दी जी जी खीक है जी स्तन में मी सोध जड़ी दो हयार बारा दे बच ते अपनी आखरी अमेंडमेंट इस डिस्कुसिन दी ए है कि इस दे तैत कॉपरेटेव जड़ी ससाइटी बनाईयां गईयां से इनन इंट्रोडूस किता गया सी नाइंथ बी पार्ट दे बच श्तन में मी सोध द अमेंडमेंट्स में तो अनुदस है कि तुसी याद रखनी है इस तो बाद जड़ी हो बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट होन जा रही है जड़ा जी एस्टी बेल पास होगा हो दे बरे विच्छ ठीक है जी तो फिलाल अपना हजी करनी नहीं तो यह ही अपनी जड़ी है वो जुरूरी है तो यहाद रखनी है ब्याली मी सोथ दोस्तों सब तो बड़ी अमेंडमेंट है 1976 दे बैच्छ ब्याली मी सोथ आई सीगी ते जड़े 59 क्लॉज सीगे तो ब्याली मी सोथ नो मिनी कॉंस्टिटूशन दे नानाल भी जना जंदा कई यह आ जंदा विप्र पास कर ली सी ठीक है जी सर्व समतिनाल वो पास होगी सी कि कोई भी नेता रड़ा हो दालनी बदलूगा इलेक्शन तो बाद इदा करके बवंज मी इमेंडमेंट है जड़ी हो पार्लिमेंट नी पास कर ली सी इनानिमसली ता दोस्तों ए सी इंडियन कॉंस्टिटूशन बा हैं किड़े किड़े जरूरी चीज़ा से कियां उस तो बाद हो दे आर्टिकल्स में तो नो ग्रॉप से विच्ट से ठीक है जी इंपॉर्डंट अमेंडमेंट्स होना अपना लास देवे डिसकस किती हैं तो दोस्तों ए चीज़ां तो सी याद रखनी है बहुत सारा जड़ चीज से दो होगी ऐसा मेरा विश्वास है इस तो बात दोस्तों जिमे की तुछ तो अड़ी मांग दे ते बहुत सारे दोस्ताने क्या सी कि अकाउंट्स दे उपर वीडियो पाई जावे ता इस तो जी नेक्स्ट वीडियो वह अपना जरूर अकाउंट्स दे उपर तो से इस वीडियो दे अपनी स्पोर्ट देनी है ता टाइम कटन ली तानवाद दोस्तों ते सब्सक्राइब ते शेर जरूर करे हो क्योंकि साठी कोशिश यही है कि बत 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 वाड़ी हल्प किती जावे के में न के में ठीक है दोस्तों ता मिल दे हैं फिर नेक्स्ट वी